गूर्णिंग फ्रेंड्स आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे महाराष्टा स्टेट को आप्लाय कर सकता है तो आज की वीडियो में पूरा डीटेल में आपको बताऊंगा तो वीडियो को लास्तिक जरूर देखिए अगर आपने अब देख हमार चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर दो बिल आइकन दबा दो आल पर सेलेक्ट कर दो ताकि जब मैं वीडियो डालो आपको सबसे पहले मिल जाए तो चलिए फ्रेंड्स आज की वीडियो को शुरू करते हैं मैं आपको बताता हूं वन बाइवन सो फिंद महारास्टा चेट कोप बैंक लिमिटेड मुंवऔरी के तरफ से व्यकेंसी आया हूआ है कि ट्रेनी ऑफिसर या प्रेंट को लिए आपको एक्सपिरिस का अपलाए नहीं कर सकते प्रेनी कलर का पोस्ट इसके लिए अप अपलाए कर सकती हो इसमें को परसेंटेज मार्क्स होना तो ही स्कॉप अप्लाई कर सकते हैं कि मैंने आपको पता है कोई भी एक्सप्रेंस नहीं मागा गया है उसके बाद हम लोग बात करते हैं एज की एज जो आपका 21 साल से कम नहीं होना 31-12-2019 को इसमें एज रिलेक्स केशन भी दिया गया है सेस्टी पास साल ओवी सी का तीन सार इंपोर्टन डेट की बात की जाए तो इसको अप्लाई करने का लास्ट है करना पड़ेगा आपका ओनलाइन टेस्ट होगा एक ही टेस्ट होगा इसमें उसका जो डेट है वेनू है आपको इमेल में बता दिया जाएगा जो भी शाटली स्टेट कैंडिडेट होंगे ठीक है चलिए आगे देखते हैं सबसे बड़ी बात कोई भी महाराष्ट का कैंड कर पाएंगे सेलेरी की बात की जाये तो क्लरक का सेलेरी जैसे के मैंने आपको बता है 30,000 रुपे पर मंत के हिसाब से रहेगा एप्लिकेशन फी की बात की जाये तो क्लरक के लिए अगर आप जनरल ओभी सी डव्यस केटिगरी से हो तो आपको 1180 रुपे का फी लगेगा spouse लेकर आपकश्यान के इसे परफोरमे में स collaborative से वे Сам égalा वेकर लेकर संदएक होगा के बात की जाये तो आपका online जाङंचमेन होगा जैसे आप online examination किलियर कर लेते हो तो उसके बाद आपका computer proficiency test होगा जो कि एक normal सा test होता है उसके बाद आपका interview होगा अपलाई करने के लिए simple सा आपको description box में लिंक मिलेगा उस form को आप download करके सारा कुछ fill करके इस address पर आपको सारे शीरे समाझ माई होगी वीडियो पसंद आयोंगे तो लाइक करना आपने दोस्तों के साथ शेर करना और कुछ कमेंट होगा तो कर देना फेंट तब तक के लिए अपने ध्यान रखना गुडबाई